Hello friends, welcome my YouTube channel. Friends, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुकी हूँ। यह जानकारी राशन कार्ड से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। राशन कार्ड बड़ी update, ration card surrender last date इस दिन तक करें वरना जुर्माना वसूली। तो फ्रेंड्स, सही सुना आपने, राशन कार्ड को लेकर एक बड़ी अपडेट जारी की गई है। अब राशन कार्ड सरेंडर करने की अंतिम तिथि जारी कर दी गई है। अगर आप भी एक राशन कार्ड धारक है और अपात्र है तो आप भी अपनी जो राशन कार्ड है वह अंतिम तिथि से पहले सरेंडर कर दे, वरना जुर्माना और वसूली दोनों ही की जाएगी। तो फ्रेंड्स, आइए इस बारे में और अधिक जानने के लिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अपात्र राशन कार्ड धारक अपने अपने राशन कार्ड को जल्द सरेंडर करें। इन राशन कार्ड धारकों में प्रशासन की सख्ती और वसूली का डर साफ नजर आ रहा है, क्योंकि अभी एक राज्य सरकार की तरफ से मात्र कुछ ही दिनों में अट्ठाईस लाख नौ हज़ार एक सौ सोलह ration card ration card सूची से रद्द कर दिए हैं, यानी हमेशा हमेशा के लिए उन्हें निरस्त किया जा चुका है। तो फ्रेंड, जैसा कि हमने आपको बताया कि अभी एक ही राज्य में सरकार की तरफ से अट्ठाईस लाख नौ हज़ार एक सौ सोलह राशन कार्ड ration card सूची से रद्द कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी एक राशन कार्ड धारक है और अपात्र है तो आप भी अपना राशन कार्ड जल्द से जल्द सरेंडर कर दें। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अपात्र राशन कार्ड में एपीएल, bpl और अंत्योदय राशन कार्ड लाभार्थी सम्मिलित है। देश के अंतर्गत 80 करोड़ लोग ऐसे हैं जो राशन कार्ड स्कीम से जुड़े हुए हैं और इसका लाभ उठा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार की तरफ से लोगों को हर महीने दोबारा निःशुल्क राशन उपलब्ध कराया जा रहा है। तो फ्रेंड, जैसे कि हमने आपको बताया कि अपात्र राशन कार्ड में एपीएल, bpl और अंत्योदय राशन कार्ड दो ये सभी सम्मिलित है। और फ्रेंड, देश के 80 करोड़ लोग ऐसे हैं जो इस स्कीम का लाभ उठा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार की तरफ से अब फिर से फ्री में हर महीने फ्री में ही राशन उपलब्ध कराया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगर आप अपात्र राशन कार्ड लाभार्थी हैं तो सरकार आपसे प्रति किलो चौबीस रुपये गेहूं की वसूली करेगी और बत्तीस रुपये किलो चावल की वसूली करेगी। और यह वसूली वर्ष 2013 से लागू की गई है, यानी 2013 के बाद जितने भी लोगों ने अपना राशन कार्ड बनवाया है और राशन लाभ लिया है वह इस वसूली में सम्मिलित होंगे। तो फ्रेंड, जैसा कि हमने आपको बताया कि जो वसूली वर्ष है ये 2013 से लागू की गई है यानी कि अगर आपने 2013 में जितने भी लोगों ने राशन कार्ड बनवाया था, अब उनसे वसूली की जाएगी। वसूली किस प्रकार होगी वो भी हमने आपको बताई। प्रति किलो चौबीस रुपये गेहूँ की वसूली और बत्तीस रुपये किलो चावल की वसूली होगी। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। ration card sirendr कर आप सरकार के नियमों का पालन करेंगे तो आपको कई बड़े फायदे प्राप्त होंगे। पहला, सरकार आप पर कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं करेगी। दूसरा, आपसे कोई भी वसूली नहीं होगी। और तीसरा, आप पर कोई भी जुर्माना नहीं लगाया जाएगा। तो फ्रेंड, जैसे कि हमने आपको बताया, अगर आप स्वयं ही अपना ration card sirendr कर देते हैं, अगर आप अपात्र कार्ड धारक हैं तो तो आप पर कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, वसूली नहीं की जाएगी और आप पर कोई भी जुर्माना नहीं लगाया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। आप सरकार के नियमों का पालन करते ही इन सभी चीज़ों से बच सकते हैं। pm garib kalyan yojana के माध्यम से राशन कार्ड उपभोक्ता को पिछले वर्ष से ही निःशुल्क में राशन लाभ उपलब्ध कराया जा रहा है। निःशुल्क राशन के माध्यम से गेहूं, चना, तेल, नमक, आटा, दाल इत्यादि खाद्यान्न सरकार दे रही है। पाँच किलो गेहूं या चावल सरकार की तरफ से उपलब्ध हो रहा है। अंत्योदय राशन कार्ड लाभार्थियों को 35 किलो खाद्यान्न प्राप्त हो रहा है। तो फ्रेंड, जैसा कि हमने आपको बताया कि पिछले वर्ष से ही फ्री में राशन उपलब्ध कराया जा रहा है और इसमें राशन में गेहूं, चावल, नमक, तेल, आटा आदि सब उपलब्ध कराया जा रहा है और पाँच किलो गेहूं या चावल सरकार दे रही है और अंत्योदय राशन कार्ड लाभार्थियों को 35 किलो खाद्यान्न प्राप्त हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। राशन कार्ड को सरेंडर करने की अंतिम तिथि को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। अगर आप सरकार की कानूनी कार्रवाई, जुर्माना, वसूली इत्यादि से बचना चाह रहे हैं तो आपको इस महीने की अंतिम तिथि तक अपना ration card sirendr करना होगा। अगर आप नहीं करते हैं तो आपको सरकार की कानूनी कार्रवाई से गुजरना पड़ सकता है और जुर्माना, वसूली इत्यादि देनी पड़ सकती है। तो फ्रेंड, जैसा कि हमने आपको बताया कि अगर आप ये जो कानूनी कार्रवाई से बचना चाहते हैं तो आप अपना राशन कार्ड स्वयं ही इस महीने की अंतिम तिथि से पहले सरेंडर कर दें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप पर कानूनी कार्रवाई होगी, जुर्माना होगा, वसूली इत्यादि देनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, हमने आपको राशन कार्ड्स को लेकर सभी जानकारी दे दी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।